अंत में भगवान ने यदवनसियों को उपदेश दिया ब्राम्मन की आग्या पालन करना संत सादूओं को सेवा करना गईयों की रक्षा करना सेवा करना और दरवाजे पर हमेशा गाय का खुटा रखना गाय बांध कर रखना सराब न पीना जुआ न खेलना वेवचार न करना ये सारा भगवान अपने बच्चों को नाती पोतों को पढ़ाते हैं और जंगल में यात्रा कर जाते हैं भगवान की आग्या का उलंगन किया भगवान के बंसजों ने कहते हैं भगवान ने स्राप दे दिया उनका विनास करने का आवरितम्यदोन पदमूल भगवान ने अपने सीधे पैर को घुटने पर रख लिया सीशम के पेड़ के नीचे आराम करते हैं हिरन के पीछे भील दोड़ रहा था बान छोड़ दिया भगवान ने बान अपने पैर में ले लिया हिरन के प्राण बचा दिया ये हिरन वो है जो राम के अवतार में भगवान ने सीता के लिए धोके से मार दिया था मायावी हिरन को आज हिरन की रक्षा करके भगवान ने इस अवतार में पिछले अवतार का रिण चुका कर भगवान फिरी हो गए और अपने दाम बैकुंट में चले गए बियतम गंगान भागवतम तब भगवान जब संसार छोड़ रहे हैं तो सीधा सुगदेव जी ब्यास जी कथा लिख रहे हैं भगवान बैकुंट चले गए एक रूप से और विग्र है रूप से भागवतमे जो भागवत करवाएगा जो भागवत को पूजन करेगा भागवत पढ़ेगा साक्षात कृष्ण का ही दर्सन फल प्राप्त हो जाएगा उसे भागवत की महमा इतनी है सुगदेव जी ने कहा रजन रिशी का स्राप था तुम्हें लग गया था देखो काल आ गया तुम्हारा नाग आ गया है खड़े हो जाओ राजा अब नहीं डरते काल से क्योंकि सथ-गुरू की कृपा हो गई है मृत्यु का घ्ञान हो गया राजा इस्तथ भुगए हे गुर्दे, मुझे काल का भे नहीं है, क्योंकि ऐसे महान गुरू मिल गए हों, वो कभी किसी से डरते नहीं, किसी से नहीं, सत्कर्मम बिशार दम गती, मैंने जो सत्कर्म कर दी आपके कहने से मेरी गती हो गए, और गुरू आज्या से जो आदमी सत्कर्म कर लेता है, उसकी गती पक्की है, उसकी शदगती ही होती है, उसे साक्षात, गुरू के चरणों का बास, संकर के चरणों का बास, कैलास का बास, दुर्गा का बास, विश्नु के लोग का बास प्राप्त हो जाता है, राजा जो किरपा की है वो धन से नहीं तोली जा सकती पर संपुन धन देकर आपने कृतार्थ कर दिया दक्षिना के रूप में तन मन धन सम अरपन कर दिया और राजा जगे पर बैठ गए तब सुकुदेव जी ने आग्या की तक्षक नाग को नाग जाकर कहता है गुर्देव आज म लेता है तो काल का भी उद्धार हो जाता है भागवत सुरोता की महमा इतनी ज़ादा है तो भईया मेंदर जी, रुकमनी जी आपका परवार आप तो इतने महान हो चुके हो कि काल भी अब दंडवत करेगा तुमको आया आके आ आके बोलेगा बोलो चलोगे को नहीं तुम और करो करते ही रहो काल इस पर्स नहीं कर सकता देवं भगवतं प्रियाम सब लोग मिलके बोलिए हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे आप आईए पती पतनी आईए पूजा करने पड़ती है हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे बोलिए मुक्तानन्द महराज परिक्षित की सुगदेव भगवान की भागवत महापुरान की बस्ती माता की भक्त भगवान की बोलिए कृष्ण कनहया लाल की जै नमपार्वती पते हर हर महादे जै जै स्री आदे पूजा कर लिजी ठाली ले लिजी भागवत का संपुल्ण साथ दिवसिय जो भी सतकरम तुमने किया इसरोताओने माताओने बहनोंने बंदुओने और जिनोंने भी यहां सहोग किया है तन का मन का धन का समय का सवी कारिकरता युवासाथी बच्चे बूढे सवी परिवारी जन सबको बहुत-बहुत भागवत का फल प्राप्त हो जिस भावणा से कथा जिसने सुनी हो उसकी वो कामना पूरी हो क्योंकि भागवत का फल कोई बांट नहीं सकता जो सुनेगा उसे मिलेगा संपुन छेत्र में ये धर्म की पता का लहरती रहे संपुन छेत्र व्यसन मुक्त हो कोई अकाल ना मरे तुमारे छेत्र में और ऐसे पंडाल ऐसे धर्म आयोजन आपके द्वारा हमिसा होते रहे भ यदा मूलं भगवताम सर्वेशाम यथा व्यापतम लिजे यस्यम पाप विनास्ति पाशो विसंतम उन्चयह स्वस्ति ही स्वस्ति स्वस्ति सामराज्यं स्वस्ति भोज्यं स्वस्ति योगं अरमेश्वरं स्वस्ति भूयह श्री युक्तम व्यासादि व्यासो पुन्य व व्यांसो हो गुरूर ब्रह्मा गुरूर विष्णू गुरूर देंटव तु इस्वर गुरूर शक्षाद परब्रह्मह तस्मै आप सबके साक्षी में साथ दिन मैंने महंदर जी के बंगले में रहकर जो भी भजन ध्यान पूजा संध्या उपासना की बोफल और श्रीमत भागवत का था व्यासपीट पर जो बांचने का कहने का फल भगवान मुझे दें वो सारा फल इंद्र देव गुरु होने के नाते मैं महंदर जी की जोली में उनके पत्नी की जोली में अरपन करता हूँ भागवत का फल मुझे नहीं चाहिए यज्यो पवीतम पर्वं पवितरम प्रजापतरिय सहजम पुरुस्ताग आयोस्मगर प्रतिमंच सुब्रम यज्यो पवीतम बलमस्तुते जह यज्यो पवीतमसी यज्य सित्वाहा यज्यो पवीते नुपहन्यामी अम्रितो वासदेवई तथाईवचा पर्मानंदम समागते और महंदर जी आपके पुत्र बधू पुत्र नाती पूते बेटी जमाई सबके सब प्रसन्न समस्त परिवार आपका पित्र सारे संपन पके पूतर से होती रहे वारवारा यज्मान बनें फूति-कल्सकी पूजाप के हातों से हो निरंतर धर्म की रहे आपकी खेती धर्थी सब प्रसन्न हो जितना धन खर्च किया उसका कई गुना धन आपको अंगली कथा-था तक प्राप्त हो तान्यो महान हो जय जय श्री सब को बहुत बहुत आभार और इन साथ दिनों में कुछ भी बोल चाल में कुछ कड़क निकल गया हो उसको छोड़ दीजिए और मुलाइम मुलाइम को बिना दात वाले चवा के ले जाईए काम चलाईए अपना घर पे आनंद लीजिए सामर्त रखिए और सब लोग मिलकर सं संग से ही होगा और कोई अनुष्ठा नहीं है जो हमें धार्मिक बना सके सत्संगी बना सके बेवेक्सील बना सके सारे पूजा पाठ आप करते रहो पर सत्संग के बगेर कभी उधार नहीं है उस आधार पर बहुत बहुत धन्यवाद आपका